विदेशी बाजार में कच्चे तेल के भाव में तेजी आ रही है कुरूड अब 86 डॉलर के करीब पहुँच गया है कुरूड के दावों का आसर भारत में पेट्रोल डीजल के दावों पर नहीं पढ़ा है हाला कि लोग सभा चुनाओ की तारीखों का ऐलान से ठीक पहले केल सरकार ने पिछले अफते पेट्रोल डीजल के दावों में दो रुपए प्रति लीटर के कटावती की थी इस बीच घरेलू इस्तर पर कच्चे तेल का उत्पादन घटने की वज़े से वित्वर्ष 2023 में इंपोर्ट तेल पर निर्भरता बढ़कर के 88 फीसद के करीब पहुंच गई है वित्वर्ष 2022 तेस में इंपोर्ट तेल पर निर्भरता 87 दस्वला दो फीसद थी जबकि 2018 में इंपोर्ट तेल पर निर्भरता 88 फीसद के आसपास थी अमेरिका और वेने जुएला में तनाव बढ़ने की वज़े से भारत का ओयल इंपोर्ट प्रुभावित हो सकता है सर बाते तो हो रहें थी घरेलू उत्पादन बढ़ाने की तो फिर ये इंपोर्ट बढ़ने के कारण क्या है ये बिल्कुल उल्टी तस्वीर है हम लोग एकनामिका में विस्तार सिस पर चर्चा कर जुके हैं कि भारत की तेल आत्म निर्भरता आखिर उल्टी दिशा में क्यों चल पड़ी इसकी सबसे बड़ी वज़ा है कि भारत की घरेलू तेल उत्पादक हैं उन्होंने लगातार निराश किया है पिछले दस एक साल में अगर आप ओइन जी सी के तेल उत्पादन के आकड़े देखें या भारत की प्रमुक तेल कंपिनिया हैं जिनसे जो तेल की खोश करती है उनके उत्पादर में लगातार गिरावट आई है जह स्थिती तेल की है वैसी ही स्थिती लगवर निच्रल गैस की भी है और इसलिए भारत में एकॉनिक ग्रोथ को फ्यूल करने के लिए जितने कच्चे तेल की जरूरत थी वो लगातार बढ़ती चली गई है और भारत के की निरभरता अंतराश्टी कच्चे तेल के बाजार पर दिख रही है बढ़ रही है जो काफी वोलेटायल है जो काफी उतार चड़ोवरायजे से आज आज आप देखें कि कच्चे तेल की कीमते 86 डार पहुंच गई क्योंकि अमेरिका और विनेजुएला के बीच में गटाने की उसका असर अफ़ बाजार में धीमेधी में दिखने लगा है दूसरी महत्तमून बात ही कि रूस पर रूस का जो तेल लीख होकर बाजार में आ रहा था डाक फ्लीट के जरिये प्रतिबंदों को दायमाय करके भेजा जा रहा था उस पर अंतराश्ट्री इस तर पर सकती हुई है नेटो ने भी अमेरिका ने भी रियोपीन यूनिन ने उस पर सकती किये तो उस तेल का प्रभावी बाजार में अब कम होता दिखाई दे रहा है और इस बीच वेनेजुएला और इरान दो बड़े और देश थे खासतर से वेनेजुएला का तेल आने वाला संगत सी लगने वाली बात है कि जब खाड़ी में युद्ध की परिस्तिती बनी हुई थी जिस समय इसराइल और हमास के बीच युद्ध अपने चरम पर था और स्वेज के आसपा समले हो रहा है थे तब कच्छे दिल की कीमतों में कोई बड़ी तेजी नहीं दिखाई दी लिकिन अब जब धीमे धीमे चीजें थोड़ी सी शान्त होती दिख रही है तब बाजार अपनी गति से फिर वापस बढ़कर 86 से 90 डालर की तरफ बढ़ रहा है और ये भारत के लिए बड़ी चुनाओती हूँ कि भारत चुनाओं की तरफ जाते समय अभी पेट्रोल जलकी कीमतों में कटवती करके आया है और कंपिनियों ने जो अपने मार्जिन्स रिकवर किये थे अगर एक कीमते 90 डालर के आस पहुंची तो उनको अगले ही महीने से गाटा होना शुरू हो जाए